नमस्कार, स्वागत है आपका स्टेट न्यूज बुलेटिन में और मैं हूं आपके साथ अदिति। चलिए खबरों पर जाने से पहले नजर डाल लेते हैं हेडलाइंस पर। हेमंत शर्मा बने असम के पंद्रहवें मुख्यमंत्री, राज्यपाल ने दिलाई पद की शपथ। ममता कैबिनेट की ताजपोशी, तैंतालीस मंत्रियों ने ली शपथ। चुनाव और कुंभ में कोरोना प्रोटोकॉल के उल्लंघन का आरोप, सुप्रीम कोर्ट में आज होगी सुनवाई। और अब खबरें विस्तार से। भारतीय जनता पार्टी के नेता हिमंत बिस्व शर्मा ने आज असम के पंद्रहवें मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ली। श्रीमंत शंकर देव कला क्षेत्र में आयोजित शपथ ग्रहण समारोह में असम के राज्यपाल जगदीश मुखी ने उन्हें मुख्यमंत्री पद की शपथ दिलाई। शर्मा के साथ 12 विधायकों को भी मंत्री पद और गोपनीयता की शपथ दिलाई गई, जिसमें 9 भाजपा के कोटे से हैं, जबकि असम गण परिषद के दो और यूनाइटेड पीपल्स लिबरल पार्टी के एक विधायक ने मंत्री पद की शपथ ली। शपथ लेने वालों में अतुल बोरा, केशव महंत, अजंता नियोग, रंजीत कुमार दास, जगा मोहन, पीयूष हजारिका, कौशिक रे, हितेंद्रनाथ गोस्वामी, विश्वजीत देवमारी, चंद्रमोहन पाटोरी, संजय किसान और गोविंदा बसुमतारी शामिल हैं। पश्चिम बंगाल की राजधानी कोलकाता स्थित राजभवन में मुख्यमंत्री ममता बनर्जी की नई कैबिनेट का शपथ ग्रहण समारोह खत्म हुआ। इस बार ममता कैबिनेट में पुराने नेताओं के साथ कुछ नए चेहरों को जगह दी गई है। नई कैबिनेट में 19 राज्य मंत्रियों सहित कुल तैंतालीस मंत्रियों ने शपथ ली। अमित मित्रा, सुब्रत मुखर्जी, पार्थ चटर्जी, फिरहाद हकीम, ज्योतिप्रिया मलिक, मोलय घटक, अरूप विश्वास, डॉक्टर शशि पंजा और जावेद अहमद खान समेत 24 विधायकों ने कैबिनेट मंत्री पद की शपथ ली। पूर्व क्रिकेटर मनोज तिवारी को राज्य मंत्री बनाया गया। सुप्रीम कोर्ट सोमवार को नोएडा स्थित advocate on record Sanjay Kumar Pathak द्वारा दायर जनहित याचिका पर सुनवाई करेगा। न्यायमूर्ति डॉक्टर धनंजय वाई चंद्रचूड़ की अध्यक्षता वाली शीर्ष अदालत के तीन न्यायाधीशों न्यायमूर्ति नागेश्वर राव, रविंद्र भट्ट की पीठ अधिवक्ता पाठक की याचिका पर सुनवाई करेंगे। हाल ही में पांच राज्यों में विधानसभा चुनाव और कुंभ मेले के दौरान प्रोटोकॉल का उल्लंघन किया गया था। न्यायमूर्ति डॉक्टर धनंजय वाई चंद्रचूड़ की अध्यक्षता वाली शीर्ष अदालत के तीनों न्यायाधीश इस पर सुनवाई करेंगे। पाठक ने 16 अप्रैल को ये याचिका दायर की थी। पाठक ने शीर्ष अदालत के समक्ष दायर अपनी याचिका में भारत के संघ और उत्तराखंड राज्यों के तत्काल सख्त निर्देश की मांग की थी। साथ ही हरिद्वार सरकार को कुंभ के लिए लोगों को आमंत्रित करने वाले विज्ञापनों को वापस लेने को निर्देश देने को कहा। इस दौरान उन्होंने कुछ चिंताजनक तथ्य पेश किए हैं।
और अब खबर श्री विजयनगर से है, जहां कोरोना को लेकर 10 मई से 24 मई तक लगने वाले लॉकडाउन को लेकर फ्लैग मार्च लगातार जारी है। राजस्थान में 10 मई से लगने वाले संपूर्ण लॉकडाउन को लेकर विजयनगर उपखंड प्रशासन, एसडीएम, तहसीलदार, नगरपालिका के साथ मिलकर पुलिस प्रशासन ने फ्लैग मार्च निकाला। साथ ही लोगों को घरों में रहने के लिए सचेत किया। रायसिंह नगर रेंज डीवाईएसपी विक्की नागपाल रोज फ्लैग मार्च निकालकर कोरोना से सुरक्षित बच पाने की अपील लोगों से खुद कर रहे हैं। इस मौके पर तहसीलदार और नगरपालिका ईओ भी मौजूद रहे।
जी मैम, जो नई कोरोना के ऊपर गाइडलाइन जारी की है 10 से लेके 24 मई तक, उसके अंदर क्या कुछ अलग रहेगा पहले जो लॉकडाउन था?
इसमें थोड़ी सी सख्ती को और बढ़ा दिया गया है। पर्सनल व्हीकल का मूवमेंट पूरी तरह से इसमें रिस्ट्रिक्टेड कर दिया गया है और जो भी अनुमत श्रेणी की शॉप्स हैं वो पहले की तरह ही छः से ग्यारह ओपन रहेंगी। और उसके अलावा जो शादी को लेकर के उन्होंने जो स्पेशल गाइडलाइंस जारी करी है कि मैक्सिमम ग्यारह लोग ही अनुमत होंगे और जहाँ तक संभव हो इसे स्थगित ही कर दिया जाए विवाह संबंधी कार्यक्रमों को।
जी मैम, जैसा कि जब से शुरू हुआ है लॉकडाउन इस बार, तब से लेके अब तक शहरों के अंदर तो लगातार जो सुरक्षा है या पुलिस जो है वो जाब्ते लगातार तैनात हैं, लेकिन गांवों के अंदर अगर बात की जाए तो वहाँ पे कोई भी जो लॉकडाउन है उसका कोई वहाँ पे असर होता नज़र नहीं आ रहा। उसके लिए आप क्या लोग आप लोग क्या कर रहे हैं?
इसके लिए हमने पंचायत स्तर पे कोर कमेटी गठित करी है। पंचायत स्तर पे ही हमने डिसेंट्रलाइज करते हुए कंट्रोल रूम भी स्थापित किए हैं। अगर कोई भी बाहर से आता है व्यक्ति या जैसा कि नई गाइडलाइन में है कि एक गांव से दूसरे गांव में भी जा रहे हैं तो उसकी पूर्व सूचना वो अपने कंट्रोल रूम पे देंगे और उसके अकॉर्डिंग हम ये कोर कमेटी जो है उसकी सहायता से हम गाँव तक जा कर के इसकी सख्ती से पालना करवाना सुनिश्चित करेंगे।
जी मैम, चौबीस मई के आगे क्या लगता है कि जो ये पंद्रह दिन की चौदह दिन की गाइडलाइंस कोरोना की अब जारी की गई है पूर्ण लॉकडाउन की, इसके बाद क्या जनता को कुछ राहत मिलती नजर आएगी चौबीस मई के बाद?
बिल्कुल, इसका जो प्रिवेंशन है वही इसका उपचार है। लोग जितना घरों में रहेंगे उतना ही हम इसकी चेन को तोड़ने में जो है वो सक्सेसफुल रहेंगे।
जी सर, आज जो 10 मई से लेके 24 मई तक संपूर्ण लॉकडाउन की जो गाइडलाइंस जारी की गई है उसके ऊपर आपने फ्लैग मार्च निकाला है पूरे विजयनगर में और रायसेन नगर के भी अलग अलग क्षेत्रों में आप निकाल रहे हैं, क्या कुछ है सर अब?
अब जो आगे नई गाइडलाइन आई है पूर्णतः लॉकडाउन की है, उसमें जैसा कि मैडम ने भी बताया है पूरी तरह सख्ती बरती जाएगी और पब्लिक से यही गुजारिश है कि अनावश्यक घरों से नहीं निकलें और नहीं घूमें।
जी।
उसी में क्या है कि हमारे को कोऑपरेट करें पुलिस को, प्रशासन को, अदरवाइज क्या है सख्ती से करवाना पड़ेगा इसकी पालना, जो भी नई गाइडलाइन आई है।
जी सर, जैसा कि पंजाब के अंदर कुछ सख्ती के ऊपर पुलिस का काफ़ी विरोध हुआ है, ऐसा कोई राजस्थान के अंदर तो नहीं होते नजर आ रहा, आप लोग समझाने में जनता को पास कामयाब हो रहे हैं पूरा?
विरोध वाली कोई स्थिति नहीं है, जो जनता को समझाइश कर रहे हैं और वो समझ भी रही है और बीट स्तर पर ग्राउंड पर जो भी है पब्लिक को समझाइश करे और पब्लिक कोऑपरेटिव कर रही है, ऐसा विरोध वाली कोई स्थिति है नहीं।
जी सर, पुलिस की अगर बात की जाए तो लगभग पुलिस के पूरे राजस्थान में 2000 से ज़्यादा जो कांस्टेबल जो हैं वो कोरोना पॉजिटिव हो चुके हैं।
हम्म, हम्म।
अपने जवानों को आप किस तरह से हदायत दे रहे हैं कि थोड़ा सुरक्षित रहिए?
जवानों को पूरी तरह मुस्तैद रखने के और गाइडलाइन की पालना पूरा प्रॉपर जो अप्रोप्रिएट बिहेवियर है कोविड संबंधी उसकी पालना के लिए मास्क, सोशल डिस्टेंस और ज़्यादा से ज़्यादा इसकी पालना करके जवानों को अपनी ड्यूटी मुस्तैदी से करके और साथ में ये पालना करें जिससे बचत में रहे।
खबर भरतपुर के बयाना से है, जहाँ पुलिस प्रशासन की ओर से फ्लैग मार्च निकाला गया। कस्बे के मुख्य बाजारों में फ्लैग मार्च के दौरान बिना कारण घूमते लोगों को डंडे चटकाए गए। पुलिस कोतवाली प्रभारी पूरन सिंह मीणा ने बताया कि सोमवार को कल से संपूर्ण लॉकडाउन की पालना कराए जाने के लिए बाजारों में फ्लैग मार्च निकाला है। कल से पुलिस और प्रशासन बिना कारण घूमने वाले लोगों के खिलाफ सख्त कार्रवाई करेगी। इस फ्लैग मार्च में पुलिस उपाधीक्षक अजय शर्मा, बयाना तहसीलदार गिरिराज बंसल सहित पुलिस प्रशासन के अधिकारी और कर्मचारी मौजूद रहे। पुलिस कोतवाली प्रभारी पूरन सिंह मीणा ने बताया कि सोमवार से लगने वाले सख्त लॉकडाउन की पूर्ण तरह पालना कराई जाएगी। इस दौरान पुलिस प्रशासन ने लोगों से अपील की कि वे घर पर ही रहें और सुरक्षित रहें।
जारी की गई है। उस संबंध में आम जनता को जागरूक करने के लिए आज पुलिस प्रशासन द्वारा मार्च पास्ट, ये पैदल मार्च का आयोजन किया गया है। इसके लिए हमारे जिला प्रशासन द्वारा और पुलिस प्रशासन द्वारा भी निर्देश दिए गए थे फ्लैग मार्च करने के और आम जनता को जागरूक करने के। इसी क्रम में आज ये फ्लैग मार्च किया गया है और सबको ये बताया जा रहा है कि कोरोना में आप घर पर ही रहें और सुरक्षित रहें।
कोरोना गाइडलाइन प्रसारित की है, लागू की है, उसके बाबत आम पब्लिक को जागरूक करने के लिए फ्लैग मार्च निकाला गया है और हम चाहते हैं कि लोग इस कोरोना गाइडलाइन की अक्षर से पालना करें।
खबर जैसलमेर से है, जहां जिला प्रजनन और शिशु स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर कुणाल साहू ने बताया कि जैसलमेर में 10 मई से 18 वर्ष से 44 वर्ष तक के लोगों को निर्धारित चार चिकित्सा संस्थानों जवाहर चिकित्सालय, जिला अस्पताल, शहरी प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र गफूर भट्टा, गांधी कॉलोनी डिस्पेंसरी और सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र पोखरण में कोरोना वैक्सीन के टीके लगाए जाएंगे। डॉक्टर साहू ने बताया कि 18 से 44 वर्ष की आयु के लोगों को कोरोना वैक्सीन टीकाकरण के लिए self registration dot CoWIN dot G O V dot in पर ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कराना होगा। उन्होंने बताया कि इन लोगों को टीकाकरण हेतु रजिस्ट्रेशन करवाना अनिवार्य है। रजिस्ट्रेशन करवाने वाले लोगों को टीकाकरण सत्र स्थल और समय जारी होने पर ही वैक्सीन के टीके लगेंगे। उन्होंने बताया कि इससे पहले रजिस्ट्रेशन करा चुके 18 से 44 वर्ष तक के लोगों के टीकाकरण के लिए साइट और समय प्राप्त करने के लिए रविवार रात्रि से पुनः रजिस्ट्रेशन करना होगा।
के अंदर 18 से 44 साल का वैक्सीनेशन कल सोमवार को शुरू हो रहा है। जिन्होंने इसके लिए पहले रजिस्ट्रेशन करवा दिया है, उनको साइट का और स्लॉट का जो अलॉटमेंट है वो आज रात को चालू हो जाएगा। तो उसमें साइट और स्लॉट के जो है उसको लेकर ही आप उसका पूर्ण रजिस्ट्रेशन हो सकता है। इसलिए आप सभी लोगों से आग्रह है कि आप आज रात को साइट और स्लॉट का रजिस्ट्रेशन ऑनलाइन करवा कर ही आप टीका लगा सकते हैं। यह जो वैक्सीन है इसके अंदर ऑफलाइन या ऑन स्पॉट रजिस्ट्रेशन का कोई ऑप्शन नहीं है। इसलिए सभी जिलेवासी को ये मैं निवेदन करना चाहता हूँ कि वो लोग इसका।
खबर नागौर के मकराना से है, जहाँ शहर के राजकीय चिकित्सालय में रविवार को एक चिकित्सक पर इलाज के दौरान लापरवाही बरतने के आरोप को लेकर चिकित्सक के साथ हाथापाई कर देने का मामला सामने आया है। जानकारी के अनुसार मकराना के लगनशाह हॉस्पिटल से कोरोना संदिग्ध संक्रमित महिला मरीज को इलाज के लिए राजकीय चिकित्सालय मकराना लाया गया। इस दौरान चिकित्सालय में कार्यरत चिकित्सक डॉक्टर रजत शर्मा ने महिला मरीज को उपचार देना शुरू किया। डॉक्टर ने इंजेक्शन मरीज को लगाया, जिसके बाद मरीज की मौत हो गई। ऐसे में गुस्साए परिजनों ने चिकित्सक पर इलाज में लापरवाही का आरोप लगाया और हाथापाई पर उतारू हो गए। घटना के बाद मौके पर काफी भीड़ जमा हो गई। चिकित्सक के साथ मारपीट को लेकर चिकित्सालय के कार्मिक अस्पताल परिसर से बाहर निकल गए। घटना की सूचना मिलते ही थानाधिकारी रोशनलाल मय जाब्ते के साथ मौके पर पहुँचे और चिकित्सक और गुस्साए मरीज के परिजनों से समझाइश की। वहीं चिकित्सक डॉक्टर प्रदीप ने इस घटना को निंदनीय बताया। उन्होंने कहा, पुलिस और प्रशासन द्वारा चिकित्सक रजत शर्मा के साथ मारपीट करने के आरोपियों पर अगर कार्रवाई नहीं की जाती है तो कार्मिक केवल इमरजेंसी सेवाओं को छोड़कर कार्य का बहिष्कार कर देंगे। मृतक महिला दौलत पत्नी गुलाम नबी भाटी निवासी पलाड़ा रोड गली नंबर छह मकराना की बहन अजरा ने आरोप लगाया कि चिकित्सक ने इलाज में लापरवाही बरती, जिससे उसकी बहन की मौत हो गई। वहीं थानाधिकारी रोशनलाल ने बताया कि रिपोर्ट मिलने के बाद मामला दर्ज किया जाएगा, आवश्यक कार्रवाई अमल में की जाएगी। मृतक महिला के शव को परिजनों को सुपुर्द किया गया।
और बाकी सभी से गुजारिश कर रहा हूँ कि अपराधियों को तुरंत गिरफ्तार करें। जो भी चिकित्सा अधिकरण नियम के तहत उनको सजा मिली, अन्यथा हम अपना कार्य जो रूटीन कार्य है हम कल से बंद करेंगे, नॉर्मल ओपीडी बंद करेंगे। जो हम कोरोना का काम कर रहे हैं, इमरजेंसी में पेशेंट आ रहे हैं, उस इमरजेंसी के अलावा हम डील नहीं करेंगे। धन्यवाद।
सीएचसी मकराना में डॉक्टर रजत वर्मा के पास में आज लगनशाह हॉस्पिटल से एक महिला शबनम नाम की यहाँ पर इलाज कराने आई थी। वहाँ पहले जेर इलाज थी और वहाँ से लेकर के सीएचसी पर आए थे। उसके परिजनों ने डॉक्टर साहब के साथ में हाथापाई करके मारपीट की है। सूचना हमें मिली, मैं मौके पर आया हूँ। प्रथम दृष्टया लोगों लोगों से और डॉक्टरों से बात की है। अभी रिपोर्ट आने पर अग्रिम कार्रवाई की जाएगी।
अब खबर श्रीगंगानगर के पदमपुर से है, जहाँ उपखंड अधिकारी सुभाष कुमार, नगर पालिका अधिशासी अधिकारी साहब राम श्रीकरणपुर, पदमपुर, घुमड़वाली पुलिस मुख्य मार्ग और विभिन्न वार्डों में संयुक्त फ्लैग मार्च निकाला। आधा दर्जन से ज्यादा दोपहिया वाहनों को अपने कब्जे में लेकर 10 से 24 मई तक लॉकडाउन की पालना की अपील करते हुए उन्होंने कहा कि कोई भी वाहन चालक मंडी में अनावश्यक रूप से दिखाई देने पर कानूनी कार्रवाई की जाएगी। पुलिस उपाधीक्षक सुरेंद्र सिंह राठौर, करणपुर थाना प्रभारी रामकेश मीणा, थाना प्रभारी करतार सिंह घुमड़वाली ने कल से पूर्ण लॉकडाउन की पालना नहीं करने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाई के गृह मंत्रालय द्वारा निर्देश जारी किए हैं। खबर सूरतगढ़ से है, जहां थर्मल के निकट एक सौ पैंसठ आरडी हेड के समीप इंदिरा गांधी नहर पर सफाई और बेड लेवल का कार्य युद्ध स्तर पर जारी है। गौरतलब है कि करीब 70 दिन की बंदी में उक्त कार्य संपन्न होना था, लेकिन पानी भंडारण आदि को लेकर वह नहर में पानी सूखने के बाद कार्य अब शुरू हो पाया है। तो वहीं किसान संगठन भी मई महीने में पानी नहीं मिलने पर अब नाराजगी जता रहे हैं। उन्होंने बताया, नहरबंदी के चलते अधिकांश लोग सिंचाई पानी से वंचित रह गए हैं, जिससे फसलों की समय पर बुआई नहीं हो पाई। तो वहीं ठेकेदारों का कहना है कि कोरोना महामारी के चलते समय पर मजदूर नहीं मिल पाए, फिर भी कार्य की समय अवधि कम होने के कारण रात दिन युद्ध स्तर पर कार्य जारी है और संपूर्ण कार्य 31 मई से पहले पूर्ण कर दिया जाएगा।
मेरी प्रशासन से अपील है, मेरी सिंचाई विभाग से अपील है कि एक माह से ज़्यादा हो गए इंदिरा गांधी नहर की बंदी लिए हुए इस इलाके के प्रथम चरण के इलाके के किसानों की जो कॉटन की बुआई है वो पूर्ण रूप से प्रभावित हुई हैं। मेरी प्रशासन से अपील है, मेरी सिंचाई विभाग से अपील है कि निर्माण कार्य जल्द से जल्द करवाकर इस इलाके के कॉटन की बुआई के लिए नहर के अंदर पानी छोड़ा जाए।
ये अपने जो अभी काम चल रहा है नहर का, ये नहर का काम चल रहा है, ये अपने इकतीस तारीख तक इसमें अपने को टाइम पीरियड दे रखा है गवर्नमेंट ने। इसमें ये पहले तो सफाई का काम चल रहा है, इसके बाद में इसके नीचे सफाई के साथ साथ ही हमें बेड की जो कंक्रीट है वो करनी है, तो इकतीस तारीख तक हमें कंप्लीट करना है।
तो सर ये जो काम चल रहा है इसके अंदर आपको किस प्रकार की परेशानी है उसका सामना करना पड़ रहा है?
अभी बस ये लॉकडाउन की जो दिक्कतें चल ही रही है कि मतलब कोई सामान वगैरह लाना हो तो उसमें थोड़ी दिक्कत वगैरह तो रहता ही है, प्रॉब्लम सब कुछ महंगा ही है।
हाँ जी। हाँ जी। सर एक यहाँ पर जो लेबर है उसके लिए कोरोना के जो नियम है कोविड गाइडलाइंस है उनका किस प्रकार से पालना हो रही है?
हम्म, हम्म। बिल्कुल कोविड के गाइडलाइन के अकॉर्डिंग अपने पास सैनिटाइजर वगैरह, टेम्परेचर मशीन, ऑक्सीमीटर सब और सब पर डे मतलब सुबह और शाम दोनों टाइम और दोपहर में चेक होता रहता है सबका, और सब सैनिटाइज वगैरह बार बार सैनिटाइज है, हैंड वॉश है, सब कुछ कर ही रहे हैं, सब मास्क लगा के काम कर रहे हैं।
खबर बाड़मेर के पाटोदी से है, जहां लॉकडाउन के पहले दिन ही सख्ती का कोई असर नजर नहीं आया। किराने और सब्जी के अलावा प्रतिबंधित दुकानों पर भी व्यापार चलता रहा। गैर अनुमति की दुकानों पर भी चोरी छुपे सवेरे से ही कारोबार जारी रहा। तो वहीं वाहनों के पहिए भी नहीं रुके, वाहनों की आवाजाही जारी है। चार पहिया, तिपहिया और दुपहिया वाहन लगातार चल रहे हैं। वहीं कस्बे में बाजार में सुबह से ही भीड़ उमड़ी। पुलिस प्रशासन द्वारा कोई प्रबंध नहीं किए गए हैं और वाहनों को रोकने के लिए कोई प्रयास नहीं हुए।
कोरोना संक्रमण की चेन तोड़ने के लिए सरकार ने बड़ा निर्णय लिया और लॉकडाउन लगाया, लेकिन इसके बावजूद बड़ी संख्या में वाहनों की आवाजाही जारी है। तो वहीं पाटोदी में सोमवार से ये लॉकडाउन का असर बेअसर नजर आया। खबर राजधानी जयपुर के पावटा से है, जहां वीकेंड कर्फ्यू खत्म होने के साथ ही गहलोत सरकार द्वारा 10 मई से 24 मई तक पूर्ण लॉकडाउन लागू किया गया, जिसमें निजी और सार्वजनिक सभी वाहनों को प्रतिबंधित किया गया था। साथ ही अनावश्यक आगमन को भी बंद किया गया। इसमें पहले ही दिन पावटा कस्बे में खुले बाजारों में लोगों की भारी भीड़ देखी गई, तो वहीं प्रतिबंधित होने के बावजूद भी वाहन बाजारों में चलते रहे। इस कारण पहले ही दिन लॉकडाउन गाइडलाइन की जमकर धज्जियां उड़ती नजर आई। स्थिति ये रही कि सरकार द्वारा अनुमत दुकानों के अलावा गैर अनुमति के दुकानें भी खुलती रहीं। इसमें खरीदारी करने वाले लोगों की भारी भीड़ नजर आई। वहीं बाजारों में जाम जैसे हालात बन गए। इधर दूसरी तरफ बाजार खुलने के समय 11 बजे समाप्त होने के बाद प्रशासन हरकत में आया और सख्ती के साथ गाइडलाइन की पालना कराने का काम किया। तो वहीं दूसरी तरफ प्रागपुरा थाना प्रभारी शिवशंकर चतुर्वेदी ने मैजाब्ता नाकेबंदी कर वाहनों की चेकिंग कर आने वाले वाहनों को रोकने का काम किया और चालान काटे। अनावश्यक घूम रहे लोगों को चेतावनी देकर घर पर रहने का संदेश दिया। खबर श्रीगंगानगर से है, जहां निजी अस्पताल में हुई कोविड जांच की विश्वसनीयता पर सवाल या निशान खड़े हो गए हैं। पीएमओ बलदेव सिंह ने बताया कि सरकारी अस्पताल में हुई उनकी कोविड जांच सही निकली, जबकि निजी अस्पताल में कोविड को चेक करने वाली किट को उन्होंने पुरानी बताया। उन्होंने कहा, जिला अस्पताल में नए मॉडल की किट है। जय सिंह सरकारी कोविड जांच में पॉजिटिव पाए गए थे, तो वहीं निजी अस्पताल की जांच में उनकी रिपोर्ट नेगेटिव पाई गई। और इसी के साथ फिलहाल स्टेट न्यूज बुलेटिन में इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए बने रहिए DPK NEWS के साथ। नमस्कार।